हेलो दोस्तों, आज देखिए मैं बनाने जा रही हूँ ठंड में खाने वाला बहुत ही फ़ायदेमंद इम्यूनिटी बुस्टर। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा और ठंड में जो जोड़ों का दर्द, सर दर्द, कमर दर्द होता है, हड्डी में जो दर्द होता है, उन सब में बहुत ही फ़ायदेमंद होगा बड़े और बच्चे सबके लिए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ खजूर के लड्डू। इसमें ना ही चीनी और ना ही गुड़ की ज़रूरत पड़ती है, इस खुद अपना मिठास इसमें होता है। तो देखिए मैं इसके लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स ली हूँ, जैसे कि मूंगफली, ये है सफ़ेद तिल और ये खसखस, खरबूजे का बीज, मखाना, किशमिश और आप जो भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहें, काजू, बादाम, अखरोट सब तो ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैं मूंगफली को सबसे पहले मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ाई और गरम करके उसमें मूंगफली को डाल दी हूँ। सबको मैं बिल्कुल ड्राई ही रोस्ट कर रही हूँ, क्योंकि मूंगफली का छिलका उतारने में आसानी होता है वैसे। तो सबको मैं धीरे धीरे भून रही हूँ। मूंगफली को, मखाने को भून ली और अब उसी कढ़ाई में मैं और भी जितने हैं सारे इंग्रेडिएंट्स उन सबको मैं भूनूंगी। तो ये देखिए अभी मैं सफ़ेद तिल जो है उसे डाल रही हूँ, भूनने के लिए डाल दी हूँ। आप चाहे तो सब ड्राई फ्रूट जितने हैं सबको घी डालकर भून सकते हैं। मैं सबको ड्राई ही भून रही हूँ, सूखा भून रही हूँ। तो देखिए हमारा तिल जो है भूनने लगा है, सुनहरा कलर होने तक आप भूनें, बहुत ज़्यादा नहीं भूने इससे। तो हमारा तिल भून कर रेडी हो गया है। और अब मैं उसी में अपना खसखस जो है वो डाल रही हूँ भूनने के लिए, उसे भी भूनना है थोड़ा। और अब ये है हमारा ये खरबूजे का बीज, तो इसे भी डाल दी हूँ मैं। और इन्हें भी सबको मैं बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम में भून रही हूँ, और ताकि ये अच्छे से अच्छी तरह से भून जाए। ये देखिए भूनने भून गया है, कलर भी सुनहरा होने लगा है और इसमें खुद एक चट-चट की आवाज़ आने लगती है, चटकने लगता है। इसका मतलब देखिए चटक रहा है, इसका मतलब ये सारा भून चुका है। अब मूंगफली का छिलका हटा लूँगी। और ये हमने नारियल लिया है जिसे मैं कद्दूकस कर ले रही हूँ और बाकी जो कुछ है उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में भी कट कर ले रही हूँ। आपको जैसा पसंद हो आप उस तरह से डाल सकते हैं। ये जायफल है, आप इसे भी घिस कर डाल दें, ठंड के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, गर्म रहता है। और इधर खजूर के जितने भी बीज होते हैं सारे मैं हटा ली हूँ बीज, और उसके बाद उसे थोड़ा-थोड़ा हल्का सा पीस ली हूँ। और पीसने के बाद फिर मैं सारे खजूर को अभी देखिए उसी कढ़ाई में मैं घी डाल रही हूँ। और घी डालकर जितने ख मतलब जो खजूर है, उन्हें मैं भून लूँगी घी में। तो सबसे पहले देखिए मैं उसमें किशमिश डाल रही हूँ, मुनक्का किशमिश। तो वो डालकर घी में थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ, ज़्यादा ना भुने इन्हें। तो देखिए इस डालने के बाद कितने बड़े बड़े साइज़ की होने लगे, फूलने लगे हैं ये किशमिश। देखिए साइज़ में बिल्कुल दुगना हो गया है, डबल ट्रिपल हो गया। और अब इसी घी में मैं खजूर को डाल दे रही हूँ और इसे भी अच्छी तरह से उसमें भून लूँगी। भूनने से ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आने लगता है, ऐसे तो थोड़ा हार्ड रहता है। तो देखिए वो भी खजूर भी भुन गया है इसमें डालने से। और इसमें आप अपनी पसंद के अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहे उसमें ऐड कर सकते हैं। अखरोट, काजू, बादाम, मूंगफली, ये सब तिल ठंड के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तिल भी गर्म होता है तो खाना चाहिए सबको, बच्चों को, बड़ों को, फैमिली में हर किसी को ये खा सकते हैं। और आप रात को इसे खाकर एक गिलास दूध पी ले तो ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाता है। तो अभी देखिए जब मेरा जो खजूर भुन गया तो उसमें मैं तिल, खसखस, मूंगफली और एक खरबूजे का बीज, मखाना कूट कर सब जो भी है सारा उसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ और सबको अच्छी तरह से मिला लूँगी ताकि ये लड्डू बनने लायक तैयार हो जाए अच्छी तरह से। तो सब, और ये तिल हाँ तिल है उसे ऐड कर रही हूँ मैं, सफ़ेद तिल। तो सबको डाल दी हूँ और डालकर बिल्कुल अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ। तो दोस्तों आप लोग मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो ये और बहुत ही फ़ायदेमंद है, आप लोग भी बनाइएगा। और फिर ये जो नारियल को मैं घिस कर रखी थी उसे भी भून ली थी और उससे भी थोड़ा सा इसमें मैं ऐड कर दी हूँ, थोड़ा सा कटा हुआ है और थोड़ा सा घिस कर, दोनों तरह का मैं तैयार की थी। तो उन सबको मिला ले रही हूँ। और मुझे इसमें थोड़ा सा घी कम लग रहा था तो मैं ऊपर से थोड़े से और घी इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे मिलाकर यहाँ डालकर और फिर अच्छी तरह से और मिला लूँगी ताकि ये बिल्कुल लड्डू बनने लायक तैयार हो जाए। और इसे गरम गरम ही आप बनाइएगा, ठंडा होने पे थोड़ा हार्ड हो जाता है। तो इस तरह से मैं सबको मिला ले रही हूँ और मिलाने के बाद इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगी और गरम ही बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ ताकि लड्डू बनने लायक हो जाए। तो देखिए सबको मैं हाथों से अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ और मिलाने के बाद अब मैं इसका लड्डू बनाऊँगी। तो गरम गरम ही मैं जल्दी जल्दी बना ले रही थी।
तो इस तरह से देखिए, ये मिल गया है। बंधने लायक, लड्डू बनने लायक बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। और अब मैं गोल गोल करके आप जैसा साइज़ में बनाना चाहे, थोड़ा छोटा, बड़ा, मीडियम, जिस साइज़ में भी बनाना चाहे, आप लड्डू को बना सकते हैं। तो देखिए मैं मीडियम ही बना रही थी, ना ज़्यादा छोटा, ना ज़्यादा बड़ा। तो इस तरह से मेरे सारे लड्डू बनकर रेडी हो गए हैं। सारे लड्डू को मैं बना ली हूँ। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है सर्दियों के लिए। तो ये हमारे सर दर्द, कमर दर्द, हड्डी का दर्द, जोड़ों का दर्द सब में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों आप लोग भी बनाइए, इसे बनाइए, खाइए, ट्राई कीजिए ज़रूर। मेरे और मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.